Friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. आज हम अपनी State-wise Series को कंटिन्यू करते हुए आपके लिए एक नई स्टेट MANIPUR के बारे में ला चुके हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और इंफॉर्मेशनल फैक्ट्स जो आपके एग्जाम में काम आ सकते हैं। MANIPUR का निकनेम है, यानी कि MANIPUR किस नाम से फेमस है all over India, in all over the world, वो है The JEWEL of India। MANIPUR को हम The JEWEL of India भी कहते हैं और क्यों कहते हैं और इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं इस वीडियो में, तो उसको सभी को जानने के लिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन ऑफ MANIPUR के बारे में जानेंगे। MANIPUR को इंडिया में मर्ज किया गया था 21 सितंबर 1949 में और फाउंडेशन डे था MANIPUR का 21 जनवरी 1972। तो हर साल 21 जनवरी को फाउंडेशन डे ऑफ MANIPUR मनाया जाता है। और ऑफिशियल लैंग्वेज है MANIPUR की मणिपुरी, कैपिटल है इम्फाल और टोटल डिस्ट्रिक्ट है MANIPUR में 16। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा इंडिया का मैप है और इंडिया के ईस्टर्न साइड में MANIPUR लोकेटेड है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इंडिया के ईस्टर्न मोस्ट जो इलाका है वहाँ टोटल 7 स्टेट्स लोकेटेड हैं। उन 7 स्टेट्स को हम सेवन सिस्टर्स ऑफ ईस्ट के नाम से भी जानते हैं। तो उन 7 सिस्टर्स में से एक स्टेट MANIPUR भी है और MANIPUR हमारा एक क्या है, एक ईस्टर्न स्टेट ऑफ इंडिया है। जैसा कि हमें पता है कि MANIPUR एक ईस्टर्न स्टेट है और MANIPUR में टोटल जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सभी के डिस्ट्रिक्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ पर है। अब MANIPUR के एरिया और पॉपुलेशन के बारे में बात करी जाए तो टोटल एरिया है 22,327 square kilometre. Total area wise rank है ऑल ओवर द इंडिया है 23rd और टोटल पॉपुलेशन है MANIPUR की अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस है 28,55,794 मेल्स और फीमेल सभी को मिला के। और population wise rank all over the India है वो भी 23rd है। और पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि पर किलोमीटर स्क्वायर में कितने लोग रहते हैं उसे हम पॉपुलेशन डेंसिटी कहते हैं। तो 130 पर किलोमीटर स्क्वायर की पॉपुलेशन डेंसिटी है MANIPUR में। बात की जाए डिफरेंट रिलीजन्स की तो हिंदुइज्म सबसे ज़्यादा यहाँ पर 41.39% फॉलो किया जाता है, फिर क्रिश्चियनिटी 41.29%, फिर इस्लाम 8.40%, सनामाही 7.78%, बुद्धिज्म 0.25%, हेराका 0.23%, जुदाइज्म 0.07%, सिखिज्म 0.05%, जैनिज्म 0.06% और नॉट रिलीजियस जो लोग हैं वो हैं 0.38% और जो सारे मेजोरिटी रिलीजन हैं और सारे रिलीजन जो लोग फॉलो करते हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। और रिलीजन के बाद लैंग्वेजेस की बात करी जाए तो लैंग्वेजेस में मेइतेई 53.30% लोगों के द्वारा बोली जाती है, थाडौ, तेंकुई, पौला, रोगमई, माओ, नेपाली, पैती, हमार, लैंगमई, वाफेई, कुकी, मारम, बंगाली और बहुत सी अदर लैंग्वेजेस यहाँ बोली जाती हैं जिन्हें का जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर देख सकते हैं। बात करी जाए टोटल लिटरेसी की तो MANIPUR की टोटल लिटरेसी रेट है 79.85%। ये 79.85% एवरेज है मेल लिटरेसी रेट और फीमेल लिटरेसी रेट को मिला के।
बात करी जाए सेक्स रेशियो की तो सेक्स रेशियो है MANIPUR का 985, यानी कि टोटल 1000 मेल्स में कितनी फीमेल्स होती हैं उसे हम सेक्स रेशियो कहते हैं। तो MANIPUR में 985 फीमेल्स हैं पर 1000 मेल्स में। बात करें MANIPUR की लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में तो यहाँ टोटल 60 सीट्स हैं। आउट ऑफ 60 सीट्स जो गवर्नमेंट बनाई है वो बीजेपी के द्वारा और उनके अलायंस के द्वारा बनाई गई है, जिनके पास टोटल 47 सीट्स हैं। आउट ऑफ 47 32 बीजेपी की सीट्स हैं, जेडीयू की 6 हैं, एनपीएफ की 5, केपीए की 2 और आईएनडी की भी 2 सीट्स हैं। अदर जो सीट्स हैं वो 13, एनपीपी के पास 7, आईएनसी के पास 5 और आईएनडी के पास 1 है। ठीक है, अभी अभी हाल ही में यहाँ चुनाव हुए हैं तो जो स्पीकर है टू बी डिक्लेयर्ड होगा और डेप्यूटी स्पीकर भी डिक्लेयर किए जाएँगे और जो चीफ मिनिस्टर है वो एन बीरेन सिंह जी ही रहेंगे। ठीक है, तो अभी ही रिजल्ट आया है हाल ही में, तो इनका जो चीफ मिनिस्टर है वो अनाउंस होने अभी चीफ मिनिस्टर तो अनाउंस हो चुके हैं, बाकी स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर अनाउंस होने बाकी हैं। तो और जो बीजेपी के ही मेंबर्स होंगे और लीडर ऑफ अपोजिशन है उसे भी यहाँ पर अपॉइंट किया जाएगा अभी कुछ ही दिनों में। बात करें चीफ मिनिस्टर्स की तो पहले चीफ मिनिस्टर थे माइरेमबम कोइरंग सिंह। ठीक है, अगर मैं इनका नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो सॉरी उसके लिए। तो जो यहाँ पर पहले चीफ मिनिस्टर थे MANIPUR के, आप इन्हें यहाँ पर देख सकते हैं। और जो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर हैं वो एन बीरेन सिंह जी हैं, जिन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करी जाए गवर्नर्स की तो पहले गवर्नर थे MANIPUR के ब्रज कुमार नेहरू जी और प्रेजेंट गवर्नर हैं ला गणेशन जी। बात करें टोटल लोकसभा सीट्स की तो टोटल लोकसभा सीट्स जो MANIPUR में है वो है 2 लोकसभा सीट्स। उनमें से जो दोनों लोकसभा सीट्स हैं वो यहाँ पर देख सकते हैं और वो कौन-कौन सी पार्टी से हैं, एक है नागा पीपल्स फ्रंट और भारतीय जनता पार्टी से हैं और दोनों कौन कौन से कंस्टिट्यूएंसी से हैं उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। बात करी जाए राज्यसभा मेंबर्स की तो राज्यसभा मेंबर यानी कि राज्यसभा सीट है MANIPUR से सिर्फ एक सीट है और उस एक सीट पे जो अभी प्रेजेंट है वो है श्री महाराजा संजोबा लेसिम्बा जी। बात करी जाए MANIPUR हाईकोर्ट की तो MANIPUR हाईकोर्ट की स्टेब्लिशमेंट हुई थी 25 मार्च 2013, यानी कि 8 साल पहले ही इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई है। जूरिस्डिक्शन यानी कि कौन-कौन से इलाकों के ये केसेस को अपने अंदर सॉल्व करते हैं वो है MANIPUR। लोकेशन इम्फाल में लोकेटेड है ये, authorised by constitution of India. Total जजेस की जो स्ट्रेंथ है वो यहाँ पर 4 है, नंबर ऑफ पोजीशन 4 है। और जो प्रेजेंट चीफ जस्टिस हैं वो है पीवी संजय कुमार जी, जिन्हें 14 फरवरी 2021 को अपॉइंट किया गया था। बात करें स्टेट एम्बलम की तो स्टेट एम्बलम है यहाँ का नोंग साबा, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। नोंग साबा और कांगलासा is a lion like dragon god. एक ये क्या है, एक लॉयन लाइक ड्रैगन गॉड है जो कि मणिपुरी रिलीजन में बहुत ही मणिपुरी मैथोलॉजी में माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ का अगर जो स्टेट एम्बलम है वो है नोंग साबा।
और जो स्टेट एनिमल यानी कि राज्य पशु है वो है सांगाई। और जो सांगाई जो ये जानवर है जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये एंडेमिक और इंडेंजर्ड सब स्पीसीज हैं। एल्ड्स डियर जो पाए जाते हैं MANIPUR में, पहले पाए जाते थे, सिर्फ MANIPUR में ही पाए जाते हैं, इसलिए इसको MANIPUR का स्टेट एनिमल भी घोषित किया हुआ है। तो ये एंडेमिक और इंडेंजर्ड सब स्पीसीज में आते हैं। और स्टेट बर्ड यानी कि राज्य पक्षी जो है वो है मिसिस हुमेज फिजेंट, जिसे हम साइरेमेटिकस ह्यूमेई भी कहते हैं और उसको हम हुमेज फिजेंट और द बार टेल फिजेंट भी कहते हैं, जो 90 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। बात करें स्टेट फिश की, स्टेट फिश है ओस्टियोब्रामा बेलेंगेरी, जिसे हम पेंगबा या फिर बेलेंगी मच्छी भी कहते हैं। ये एक स्पेसीज है रे फिन्ड फिश जो कि ओस्टियोब्रामा की है, ठीक है। बात करी जाए स्टेट फ्लावर की, तो स्टेट फ्लावर है सुरुई लिली, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो है 1732 2590 मीटर्स की हाइट पे पाया जाता है और सबसे ज्यादा ये MANIPUR के उखरुल डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है। और MANIPUR का स्टेट ट्री है फोइबे हेनइनिसियाना, जो इसका साइंटिफिक नेम है, और इसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप का ये ट्री होता है, ठीक है। तो इसे क्या कहते हैं, इंक्लूडिंग यूनिन थौ और बोनसुम, इस टाइप का ये ट्रीज होते हैं, ठीक है, इसके नाम से ये जाना जाता है। बात करी जाए नेशनल पार्क्स की इन MANIPUR, तो टोटल 2 नेशनल पार्क्स हैं, जिसमें से एक है केबुल लामजाओ, जिसे 1977 में स्टेब्लिश किया गया था, 40 किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया है। और सिरोई नेशनल पार्क है दूसरा नेशनल पार्क, जिसकी स्टेब्लिशमेंट 1982 में हुई थी और ये लार्जेस्ट नेशनल पार्क है MANIPUR का, जिसकी एरिया है टोटल 100 स्क्वायर किलोमीटर। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में तो total 7 wild life sanctuaries हैं MANIPUR में, जिनका एरिया आप यहाँ पर देख सकते हैं। एरिया इस साइड पे दिया गया है। एरिया के साथ साथ कौन कौन से ईयर में स्टेब्लिशमेंट हुआ था वो भी देख सकते हैं। अभी जो रिसेंटली नया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी है वो है थिरुंगई बर्ड सेंचुरी बनी है, जिसे 2019 में स्टेब्लिश किया गया था और इसका एरिया है 1 किलोमीटर स्क्वायर के अप्रॉक्स। अब नेबरिंग स्टेट्स और कंट्रीज के बारे में बात करें तो MANIPUR जो है एक ईस्टर्न स्टेट है, जिसकी जो स्टेट बॉर्डर लगती है यानी कि नेबरिंग स्टेट से जो है वो है नागालैंड, आसाम, मिजोरम, यानी कि इन तीन स्टेट के साथ ये अपनी लैंड बाउंड्री शेयर करता है और इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है सिर्फ म्यांमार के साथ, जिसका पुराना नाम था बर्मा, ठीक है। तो आप यहाँ पर इस मैप में क्लियरली ये सारी चीजें देख सकते हैं। और फेमस प्लेसेस इन MANIPUR की बात करी जाए तो उनमें कुछ हैं Kangla fort, speaking of regal heritage, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, Tharon cave for thrill and fun, Keibul Lamjao national park explore the wilderness, जिसे हमने अभी उसके बारे में बात करी थी, Loktak lake the only floating lake in the world, जो लोकटाक लेक है ये बहुत ही फेमस है क्योंकि ये ओनली फ्लोटिंग लेक है इन द वर्ल्ड में, और इस पर एक आइलैंड भी है जो कि ओनली फ्लोटिंग डिस्ट्रिक्ट है पूरे वर्ल्ड का या फिर पूरे इंडिया का।
इन सभी के अलावा सिंगडा डैम, सीनिक और सेरीन और I N A memorial complex revisiting history, Shri Govindaji temple, the beautiful white dome structure temple है जो Manipur zoological garden must visit for travellers of all kind, यानी कि अगर कोई भी ट्रैवलर यहाँ विजिट करता है तो यहाँ इनको जाना ही जाना चाहिए। कुछ और फेमस प्लेसेस में है Manipur state museum, discovering Manipur rich legacy, Rasmancha good place for experience seekers, Jorebangla temple boasts of amazing architectural design, Dal model built to fight the Maratha invasion. उनके अलावा Andro home to unique form of pottery, lemon waterfall, picturesque trio waterfalls, Dujgao valley haven for nature lovers, Suri Kasung peak home to rare birds. अब बात करी जाए फेमस फेस्टिवल्स की तो फेमस फेस्टिवल्स में से कुछ फेस्टिवल हैं चेइराबो फेस्टिवल, याओसांग जिसे होली के नाम से भी जाना जाता है, लाई हैरोबा और कांग फेस्टिवल। कांग फेस्टिवल के अलावा हैरको Hindokba festival, Kut festival, Manipur Sangai festival और चुम्पा फेस्टिवल, ये सारे यहाँ मनाए जाते हैं। बात करी जाए फेमस डिशेज इन MANIPUR की तो फेमस डिशेज में से कुछ फेमस डिशेज हैं चैमथोंग और Kangsoi, a healthy vegetable stew famous food of Manipur, Eromba, a delightful combination of boiled vegetables and fish. इसके अलावा Morok Metpa, a spicy and delicious chutney, Singju, a famous Manipuri salad, Paknam और है Chak Haokhi, the most popular dessert in Manipur. खीर के अलावा आलू कैंगमेट और Nga Thongba, a classical fish curry, ये सारी फेमस डिशेज हैं MANIPUR की। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में ये सारे इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे रिलेटेड टू MANIPUR। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो को देखने में मजा आया होगा और बहुत सारी नई चीज़ें जानने को मिली होंगी MANIPUR के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी। अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास आप सभी बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।